अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? हम सब भी अल्लाह के शुक्र से बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पर मैंने पानी को गर्म करने रखा है, अदरक वगैरह भी छीलने को रखा है। तो ये दोपहर का टाइम था तो मैं फिर से noodles बना रही हूँ बच्चों के लिए। अच्छा जब मैंने पिछली बार बनाया था तो मैं पूरा पैकेट लाई थी, पर इसके बीच में ये बारीक बारीक कीड़े हो जाते हैं ना, इस डर की वजह से मैंने फिर से जल्दी से बना लिया ताकि उसमें ना रखे रखे कीड़े वगैरह ना पड़ जाएँ। फिर अक्सर क्या होता है, हम चीज़ें रख के भूल भी जाते हैं किसी डब्बे में। मैं ज़्यादातर राशन वगैरह का सामान एक बड़ा सा डब्बा है उसमें रख देती हूँ तो फिर भूल भी जाते हैं तो फिर उसके अंदर बारीक बारीक कीड़े हो जाते हैं। ज़्यादातर मैंने यूट्यूब पर ही देखा है कि इसके बीच में से छोटे छोटे काले काले कीड़े हो जाते हैं। तो मैंने सोचा खत ख़राब होने से पहले ही मैं इसको बनाकर ख़त्म कर दूँ। फिर सब्ज़ियाँ वगैरह भी उसकी रखी हुई थी जब मैंने ली थी तो फिर मैंने बना ली थी क्योंकि बिट्टू को भी पसंद है और ये हम लोगों को सब लोग शौक से खा रहे थे क्योंकि बन अच्छी रही थी। अच्छा इस सॉस भी ख़त्म हो गया था मेरा तो उसकी बॉटल लाई थी तो इसका ढक्कन मैं खोल रही थी और देखो छुरी से खोल रही थी तो पूरा उसका सॉस ऐसे उचका कि मेरे कपड़े ख़राब हो गए थे। फिर हम लोगों ने noodles वगैरह खा लिया था। फिर ये शाम का वक्त है तो मैं बना रही हूँ सब्ज़ी। तो आज मैं टमाटरों की चटनी बना रही हूँ तो उसके लिए मैंने एक बर्तन में तेल चढ़ा दिया और थोड़ा सा ज़ीरा डाला और प्याज डाली है। प्याज़ों का थोड़ा सा कलर चेंज होगा तो टमाटरों को मैंने अच्छे से धोकर और बारीक बारीक काट लिया है। और ये काफ़ी दिनों से मेरा दिल हो रहा था टमाटर की चटनी खाने का। सर्दियों के टाइम पे बनाई थी मैंने, जब उसमें ना मैंने मटर भी डाले थे, तब से मैंने नहीं बनाई। तो फिर मैंने सोचा अभी टमाटर भी थोड़े सस्ते हैं तो बना लेते हैं सब्ज़ी, और कुछ समझ में भी नहीं आ रहा था बनाने के लिए। आजकल सब्ज़ियों का बड़ा दिक्कत है, धूप तेज़ रहती है ना तो अब थोड़ा अंधेरा होने लगता है तब आते हैं सब्ज़ी वाले। तो इसलिए मैंने फिर है ना बना ली थी टमाटर की चटनी। यहाँ पर जैसे प्याज़ों का कलर चेंज हुआ तो मैंने थोड़े से चिली फ्लेक्स डाले और थोड़ा सा पिसी हल्दी और थोड़ा सा पिसा धनिया डाला है। ठीक है, अब टमाटर डाल दूँगी और फिर मैं नमक डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। मिक्स करके फिर हम इसको ढाँक के थोड़ा रख देंगे ना तो वही टमाटर थोड़ा सॉफ्ट हो जाएँगे तो फिर बड़े मज़ों की अच्छे से सब्ज़ी बनती है। क्योंकि फिर है ना टमाटर हम अच्छे से घोट लेते हैं ना तो उसका फ्लेवर अच्छे से निकल के आता है। और ये चावल से खाएँ या फिर है ना उससे खाएँ कि खिचड़ी वगैरह, मैंने तो खैर खिचड़ी बनाई थी इसके साथ खाने के लिए कि है ना खिचड़ी से बहुत अच्छी लग रही थी और वैसे भी वो पराठों से भी बहुत मज़े की लगती है। जब ये सब्ज़ी बच गई थी तो सुबह मैंने पराठों के साथ भी दी थी बच्चों को तो बहुत मज़े की लग रही थी। ये देखिए थोड़ा ये पानी छोड़ते हैं ना टमाटर तो चम्मच की जो नीचे का कटोरी होती है ना उससे हम थोड़ा मिक्स कर लेंगे ना तो सारे टमाटर वगैरह अच्छे से मिक्स हो जाते हैं तो बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बन जाती है। तो जब कुछ भी नहीं पड़ा होता ना फ्रिज में और कुछ ऐसी चीज़ें एक आध पड़ी रहती हैं तो उससे भी बहुत ही मज़ेदार सब्ज़ियाँ बन जाती हैं। ये देखिए उसका पानी पूरा सुखा लेना है हमको अच्छी तरीके से। अब मैं इसमें हरा धनिया डाल दूँगी।
और हरे धनिया को भी डाल के अच्छे से मिक्स कर दूँगी। यहाँ पर है ना लाल लाल टमाटरों की सब्ज़ी के ऊपर हरा धनिया कितना प्यारा लग रहा है देखने में। वो सब्ज़ी वगैरह अगर देखने में अच्छी लगती हो तो वैसे ही दिल होने लगता है खाने का। तो कोई भी चीज़ बनाएँ तो दिल से बनाएँ, क्योंकि आप, हम लोग जो क्या है अपने घर में अपने बच्चों, अपनी फैमिली के लिए बनाते हैं तो अगर दिल से खुश होकर बनाएँगे तो काफ़ी अच्छा बनता है खाना भी। यहाँ पर मैंने खिचड़ी बनाई थी तो थोड़ी थोड़ी सी मैंने गिरी टाइप की बनाई थी और मूँग मसूर की दाल की बनाई थी, ठीक है। तो फिर मैं अब खाने का टाइम हो गया था रात का तो प्रेशर भी मैंने फटाफट से निकाल लिया था तो फिर निकाल रही हूँ अब मैं खाने के लिए। और ये देखिए खिचड़ी भी बड़े मज़ों की लग रही थी थोड़ी थोड़ी गीली गीली सी थी ना तो गर्मियों में तो दाल चावल और खिचड़ी बहुत अच्छी लगती है मुझे तो खाने में। यहाँ पर खिचड़ी को निकाल लिया। अब हमारे यहाँ तो खिचड़ी और ताहिरी मटर पुलाव वगैरह होता है तो घी डाल के ज़रूर खाते हैं। और फिर क्या है बच्चों के लिए तो मैं बनाती हूँ ये सारी चीज़ें कि बच्चे खाएँ, थोड़ी उनको फ़ायदा करें चीज़ें। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा मैंने घी डाल दिया, वो अच्छे से गर्म खिचड़ी थी तो पूरा मिक्स हो गया और टमाटर की चटनी भी निकाल ली। तो मेरी आज की वीडियो यहीं तक लगती है। अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और आगे शेयर करना। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।